Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत के DefenseSector के बारे में कि भाई अगर आप भारत के DefenseSector में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ऐसी कौन-कौन सी टॉप कंपनीज हैं जिसमें आपको इन्वेस्ट करना चाहिए और इसमें इन्वेस्ट करने के तरीके क्या हैं, यानी कि आप इसमें इन्वेस्ट कैसे कर सकते हैं, क्या कोई म्यूचुअल फंड है, क्या कोई ईटीएफ है या डायरेक्टली इन कंपनीज में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो इन सभी विषयों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और साथ-साथ में ये भी बात करेंगे कि भाई करंट प्राइस पे क्या आपको इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें भारत के DefenseSector की, भाई इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, अगर आप इस सेक्टर में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या आपको अच्छी रिटर्न मिल सकती है? तो डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छा सेक्टर है, बहुत ही ग्रोइंग सेक्टर है। उसके पीछे के अगर हम कारण की बात करें तो सबसे पहले अगर आप ग्लोबल स्पेंडिंग देखें डिफेंस पे, तो वो 2022 में थी 2.4 ट्रिलियन डॉलर। ये ट्रिलियन है यानी कि 2,40,000 करोड़ डॉलर दुनिया भर के जो देश हैं उन्होंने अपने डिफेंस के बजट पे खर्चा किया था। और हैरानी की बात यह है कि 2014 से दो हज़ार, जो 22 का पीरियड था वहां पे ये 3% की जो कंपाउंडेड एनुअल Growth Rate है वो Defense Spending ने दिखाई थी दुनिया भर में, लेकिन 2023 में ये 20% बढ़ा है। और क्यों बढ़ा है? ऑब्वियसली दुनिया भर में GeopoliticalTensions चल रही हैं, चाहे वो रशिया यूक्रेन वॉर हो, इसराइल का जो पैलेस्टाइन कंफ्लिक्ट चल रहा है, मिडल ईस्ट में जो टेंशन चल रही है, ईरान इसराइल भी अब भिड़ रहे हैं, इसके अलावा चाइना ताइवान में कभी भी युद्ध हो सकता है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि जो DefenseBudget है ऑलरेडी पिछले साल यानी कि 2023-24 में काफी बड़ा है और आने वाले टाइम में इसमें और भी बढ़ोतरी देखी जा सकती है। और अगर हम भारत की बात करें तो भारत दुनिया में चौथा ऐसा कंट्री है जो कि डिफेंस पे सबसे ज्यादा खर्चा करता है। ऑब्वियसली पहले नंबर पे आपको यूएस दिखेगा, 900 बिलियन डॉलर से भी ज्यादा ये डिफेंस पे खर्चते हैं। चाइना लगभग 300 बिलियन, रशिया 110 बिलियन के आसपास, और वहीं जो भारत है वो 84 बिलियन पे है। लेकिन हमारा जो DefenseBudget है 2014 में ये 2.1 lakh crore था, जो कि अब बढ़ करके 5 lakh crore हो गया है। तो आने वाले टाइम में आप देखेंगे कि भारत का जो DefenseBudget है आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और ऑब्वियसली भारत आत्मनिर्भर बनना चाहता है, तो उस केस में जो भी Defense Spending है वो हमारी जो कंपनीज हैं उसको फायदा देगी। मुझे उम्मीद है कि ये जो चौरासी बिलियन डॉलर है ये जल्दी ही 100 बिलियन डॉलर हो जाएगा। इसके अलावा अगर Growth Rate देखें, जहां पे दुनिया भर का जो Defense Spending है वो 3% की एनुअल कंपाउंडेड Growth Rate से बढ़ रही थी, वहीं भारत में 10% की वृद्धि देखी गई है पिछले कुछ सालों में। तो भारत की जो डिफेंस ग्रोथ है वो दुनिया से ज्यादा है। इसके अलावा हमारे जो वेपन है हम उसको काफी मॉडर्नाइज करने वाले हैं। 2023-24 में 19.7 बिलियन डॉलर जो है वो मॉडर्नाइजेशन ऑफ वेपन पे किया गया है। इसमें से हम हो सकता है कि कुछ इंपोर्ट करें और बहुत सारी हम खुद प्रोडक्शन करने वाले हैं। आज की डेट में यानी कि जो लेटेस्ट डेटा है 2023-24 का, टोटल भारत में जो डिफेंस इक्विपमेंट की प्रोडक्शन है वो 15 बिलियन डॉलर के आसपास है। तो जब वेपन मॉडर्नाइज होंगे तो डेफिनेटली हमारी बहुत सारी प्रोडक्शन बढ़ने वाली है हमारी कंपनी की। इसके अलावा हम आज की डेट में डिफेंस में बहुत ज़्यादा दूसरे कंट्रीज पे निर्भर रहते हैं, जैसे कि हमने 2019 से 23 के बीच में लगभग 10 बिलियन डॉलर के टोटल डिफेंस इंपोर्ट किए हैं। रशिया, फ्रांस और यूएस से हमारे मेजर डिफेंस पार्टनर है जहां से हम इंपोर्ट करते हैं। और भारत की सरकार ने बोला है कि अपने ये जो डिफेंस इंपोर्ट है इसको 70% तक ये रिड्यूस करना चाहते हैं, तो उसका भी फायदा जो भारत की कंपनीज हैं उसको होगा। इसके अलावा ऑब्वियसली जो इंटेलिजेंस सर्विलेंस की कैपेबिलिटी चाहिए उसमें बहुत सारे नए इक्विपमेंट, ड्रोन्स वगैरह चाहिए होते हैं, वो है। इसके अलावा जो डिफेंस एक्सपोर्ट है, एक तो हम अपने लिए यूज करेंगे, जो डिफेंस हम दूसरे कंट्रीज को एक्सपोर्ट करते हैं वो 334% पिछले 5 साल में ग्रो हुए हैं और आने वाले टाइम में आप इसमें और भी ग्रोथ देखेंगे, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे प्रोडक्ट हैं, ब्रह्मोस मिसाइल वगैरह, जो कि दुनिया भर में काफी डिमांड में है। इसके अलावा हमारे ऑब्वियसली सिक्योरिटी चैलेंजेस रहने वाले हैं। हमारा जो लैंड है वो दो बहुत ही मेजर प्रॉब्लमेटिक कंट्रीज से जुड़ा हुआ है, चाइना, पाकिस्तान, तो बॉर्डर इशू रहने वाले हैं, टेररिज्म की प्रॉब्लम है, ब्यूरोक्रेटिक डिलेज हैं मॉडर्नाइजेशन में, तो जिसकी वजह से ये आने वाले टाइम में आप स्पेंडिंग बढ़ती हुई ही देखेंगे। इसके अलावा अगर मार्केट पोटेंशियल देखें भाई, आप ये सोचें कि भाई इंडिया की डिफेंस का कंपनीज तो बहुत ज़्यादा पिछले कुछ सालों में बढ़ी हैं, उनकी ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा हुई है, तो क्या वो अपने सेचुरेशन पॉइंट पे आ गई हैं? तो आप देखेंगे यूएस की जो टॉप 4 कंपनी है, पहली कंपनी, इनके नाम ऑब्वियसली डिस्क्लोज नहीं किए गए हैं, ये जितना जैसे 77.8 बिलियन डॉलर जो यूएस की सबसे बड़ी कंपनी है ये रेवेन्यू कमाती है डिफेंस से, और वहीं भारत की जो सबसे बड़ी डिफेंस की कंपनी है वो 4 बिलियन भी नहीं कमाती है। तो आप देखेंगे कि 77 बिलियन, 42 बिलियन, 67 बिलियन, 39 बिलियन इतना यूएस की जो टॉप डिफेंस कंपनी है, और वहीं हमारी 4 बिलियन से लेकर के जो हमारी चौथे नंबर की कंपनी है वो सिर्फ 0.5 बिलियन रेवेन्यू कमाती है। और जो यूएस की कंपनीज हैं वो भी 5% की कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट से आज की डेट में बढ़ रही हैं। तो आप भारत का जो स्केल है उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारा जो डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है कितनी ज्यादा बढ़ने वाली है। तो नटशेल हमारे DefenseSector का डेफिनेटली आगे स्कोप है, तो आपको कुछ ना कुछ अपनी जो इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो है उसका हिस्सा डिफेंस में इन्वेस्ट करना चाहिए।
और अब अगर बात की जाए कि भाई अगर आप भारत की मेजर जो डिफेंस कंपनीज हैं उसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास क्या-क्या ऑप्शन है। तो अगर आप इंडिविजुअली कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप एच ए एल में इन्वेस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इनके जो टॉप प्रोडक्ट हैं तेजस, चेतक, ध्रुव। इसके अलावा भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, मेजागॉन डॉक जो शिप बिल्डर है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, Cochin shipyard, M T R technology जो कि लेटेस्ट सर्वेलेंस इक्विपमेंट वगैरह में इन्वॉल्व हैं, डेटा पैटर्न्स। तो ये कुछ कंपनीज हैं जो कि काफी अच्छे प्रोडक्ट्स बनाती हैं। तो ये एक अच्छी ऑप्शंस हो सकती हैं अगर आप इंडिविजुअली इन्वेस्ट करना चाहते हैं। इसके अलावा अगर आप म्यूचुअल फंड या ईटीएफ के माध्यम से इन्वेस्ट करना चाहते हैं ताकि ओवरऑल आप ज्यादा कंपनीज में कर पाएं, डाइवर्सिफाई आपका पोर्टफोलियो हो और आप सब में थोड़ा-थोड़ा एक्सपोजर ले पाएं, तो उसके लिए जो एनएसई है उन्होंने एक निफ्टी डिफेंस इंडेक्स बनाया हुआ है। इसमें ये कंपनीज इंक्लूड करते हैं, जैसे आज की डेट में इसमें 16 कंपनीज हैं और इसमें अगर टॉप कंपनीज की बात की जाए तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का इसमें 20% की वेटेज है, फिर भारत इलेक्ट्रॉनिक, फिर solar industries, Mazagon dock, ship builder, Cochin shipyard, Bharat dynamics, Zen technology, ये कुछ कंपनीज हैं जिनकी की आप वेटेज देख सकते हैं। ये हर 6 महीने में इसको रिव्यू करते रहते हैं और फ्री फ्लोट जो मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है उसके हिसाब से इसमें कंपनीज चेंज होती रहती हैं। तो इसमें कंपनीज कैसे इंक्लूड होती हैं, इसमें जो भारत का total Nifty total market index है जिसमें कि टॉप 750 कंपनीज हैं, उसमें से ऐसी कंपनीज चुनी जाती हैं जो कि कम से कम 10% जो अपना रेवेन्यू है वो डिफेंस इंडस्ट्री से कमा रही हैं। तो इसमें आज की डेट में जो कंपनीज हैं वो इंडस्ट्रियल सेक्टर से 86% और कमोडिटीज से 14% आती हैं। लार्ज कैप लगभग 40% है, मिड कैप भी लगभग 40% है और स्मॉल कैप लगभग 20-22% के आसपास आती है। तो अब अगर बात की जाए कि भाई अगर आप इंडिविजुअली स्टॉक्स लेते हैं तो आपको काफी कैपिटल चाहिए होगी, क्योंकि जैसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का शेयर आपको चार हजार रुपए से ज्यादा पे मिलेगा, तो अगर आप उसके कुछ भी शेयर लेते हैं तो आपको काफी बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो ऐसे में आपके पास म्यूचुअल फंड, ईटीएफ वगैरह की ऑप्शंस होती हैं जिसमें कि आप बहुत छोटे अमाउंट से इन्वेस्ट कर सकते हैं और आपका जो पैसा है डाइवर्सिफाइड वे में, जो कि हमने पिछले पेज पे डिस्कस किया, जो जो कंपनीज हैं उसमें उसी वेटेज के हिसाब से इन्वेस्ट कर दिया जाएगा। तो इसमें म्यूचुअल फंड में जो ऑप्शन है उसमें आपको तीन ऑप्शन आज की डेट में आई थिंक, एक H D F C defence fund है जिसका की जो असेट अंडर मैनेजमेंट है लगभग 4000 करोड़ के आसपास है, हालाँकि इसकी एक्सपेंस रेशियो थोड़ी सी ज्यादा है 0.72%। इसके अलावा मोतीलाल ओसवाल का Nifty India defence index fund है जो कि कुछ महीने पहले आया था, इसका जो market capitalisation sorry asset under management है ये दो हज़ार एक सौ तिरपन करोड़ है, एक्सपेंस रेशियो बढ़िया है 0.31, यानी कि साइज भी ठीक ठाक है, एक्सपेंस रेशियो भी बेटर है। तो म्यूचुअल फंड में ये एक अच्छी ऑप्शन आपके पास हो सकता है। इसके अलावा आदित्य बिरला का एक Nifty India defence index fund आया है जिसका कि असेट अंडर मैनेजमेंट अभी काफी कम है, 328 करोड़ है। इसका जो अभी एक्सपेंस रेशियो है डिस्क्लोज नहीं किया गया है। तो ये कुछ ऑप्शन है। इसमें मोतीलाल ओसवाल मुझे अच्छा लगता है क्योंकि ठीक ठाक साइज है इसका और इसमें एक्सपेंस रेशियो भी ठीक है।
इसके अलावा अगर आप ईटीएफ की बात करें कि भाई आ, मैं ईटीएफ के माध्यम से ही इन्वेस्ट करना चाहता हूं, जैसे कि मेरा डीमैट अकाउंट है और मैं शेयर की तरह इसको खरीदना बेचना चाहता हूं, तो आपके पास मोतीलाल ओसवाल निफ्टी इंडिया जो DefenseETFs है वो भी अवेलेबल है। अगर आप अपने डीमैट अकाउंट में एमओ डिफेंस के नाम से ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। इसका जो लेटेस्ट प्राइस है वो 73.64 है, तो आप इसको ढूंढ सकते हैं। ये अगस्त में लॉन्च हुआ था। इसका जो असेट अंडर मैनेजमेंट है अभी काफी कम है क्योंकि ज़्यादा पुराना नहीं है, अभी दो महीने ही इसको हुए हैं लॉन्च हुए हुए, तो सैंतीस करोड़ के आसपास है। एक्सपेंस रेशो 0.4% है। तो आप ये वाला ईटीएफ भी देख सकते हैं अगर आप ईटीएफ को पसंद करते हैं। हालांकि मैं 500 करोड़ रुपए से ऊपर के जो ईटीएफ होते हैं जिनका असेट अंडर मैनेजमेंट कम से कम 500 करोड़ होता है वो पसंद करता हूं, क्योंकि उसमें लिक्विडिटी वगैरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो थोड़ा छोटा है लेकिन अभी नया है, थोड़े टाइम में आप देखेंगे कि इसका असेट अंडर मैनेजमेंट बढ़ जाएगा। तो आप इसके माध्यम से भी कर सकते हैं, नहीं तो आप म्यूचुअल फंड के द्वारा भी, जो कि पिछले पेज पे हमने डिस्कस किया, उससे भी कर सकते हैं। और इसके अलावा एक ग्रो का भी जो ईटीएफ है वो चार अक्टूबर को बंद हुआ है, तो बहुत ही जल्दी आपको वो भी सेकेंडरी मार्केट में मिल जाएगा। हालांकि उसको भी थोड़ा टाइम लगेगा थोड़ा ग्रो होने में। तो ये कुछ ऑप्शंस हैं जो कि आप कंसीडर कर सकते हैं। और अब अगर बात की जाए कि भाई हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, तो जैसे हमने डिस्कस किया कि जो भारत का DefenseSector है वो डेफिनेटली उसका फ्यूचर काफी ज्यादा ब्राइट है। आपने बहुत सारे रीजन देखे, Defense spending बढ़ने वाली है, दुनिया भर में GeopoliticalTensions है, एक्सपोर्ट बढ़ने वाले हैं, तो DefenseSector आपको लॉन्ग टर्म में तो फायदा देगा। तो आपका कुछ ना कुछ तो पोर्टफोलियो का हिस्सा DefenseSector में इन्वेस्ट होना चाहिए। लेकिन क्या ये सही टाइम है? तो उसके लिए अगर आप देखेंगे पिछले छह साल का जो चार्ट है निफ्टी फिफ्टी से कंपेयर करेंगे तो 2020 तक तो निफ्टी फिफ्टी की रिटर्न हमारे DefenseSector से ज्यादा होती थी, लेकिन कोविड के बाद जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज चेंज हुई है, आत्मनिर्भर हम बनना चाहते हैं, तो उसके बाद आप देखेंगे कि DefenseSector ने बुरी तरह से आउट परफॉर्म किया है हमारे निफ्टी फिफ्टी को। तो अगर आप रिटर्न देखेंगे, जैसे 2019 में निफ्टी फिफ्टी की 13.5% रिटर्न थी, वहीं DefenseSector की 2.3%। दो हज़ार बीस में भी कम थी, लेकिन उसके बाद देखेंगे निफ्टी फिफ्टी की 25% और DefenseSector की 61%, निफ्टी फिफ्टी छह परसेंट, DefenseSector 67%। तो इन्होंने चार साल से लगातार अच्छी रिटर्न दी है। आ, लेकिन जब इतनी अच्छी रिटर्न होती है तो ऑब्वियसली प्राइसेस आपको काफी हाई लगेंगे। तो मुझे लग रहा है कि DefenseSector में जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए, लेकिन थोड़ा सा वेट कीजिए। जैसे मैं नॉर्मली आरएसआई अगर 40 के नीचे आती है तो मैं थोड़ा बहुत अमाउंट इन्वेस्ट करता हूं। तो सिप के माध्यम से जैसे जैसे थोड़ी बहुत आप लगा सकते हैं, जैसे अभी ये 73 रुपीस के आसपास आपको जो ईटीएफ है वो मिल रहा है, तो आप लगा सकते हैं कि हर तीन चार रुपए की जो फॉल है उसके ऊपर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म में आपको मेरे हिसाब से फायदा देगा। तो फ्यूचर काफी ब्राइट है, लेकिन थोड़े से प्राइस हायर साइड पे हैं, तो थोड़ा धीरे-धीरे करके हर गिरावट पे खरीदेंगे तो आपको लॉन्ग टर्म में फायदा होगा।
हालाँकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूँगा कि जो भी व्यूज हैं वो मेरे पर्सनल हैं। अगर आप किसी भी प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करते हैं तो अपनी रिसर्च के बाद ही कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.